हेलो बच्चों, आज आप लोगों को जानना है हर्षे तथा चेस का प्रयोग। देखिए, हर्षे तथा चेस का जो एक्सपेरिमेंट है ये बहुत ही आसान है। हमें जानना है कि हर्षे तथा चेस नामक वैज्ञानिक ने आखिर किस पर वर्क किया था। तो ध्यान से देखिएगा, हर्षे तथा चेस के एक्सपेरिमेंट में इन दोनों वैज्ञानिकों ने कहीं ना कहीं एवरी मैकार्टी और मैक्लियोड के एक्सपेरिमेंट को प्रूव करते हुए आगे इन्होंने बढ़ाया। ध्यान से देखिए बेटा, कहीं ना कहीं मैकार्टी, मैक्लियोड और मीन्स हमारे एवरी नामक साइंटिस्ट जो थे, तीनों वैज्ञानिकों ने कहीं ना कहीं ये बताया कि डीएनए ही आनुवांशिक पदार्थ है। लेकिन उस समय वैज्ञानिकों का मन, वैज्ञानिकों का ध्यान जो था उनके कार्यों पे नहीं था, वो संतुष्ट नहीं हो पाए थे उस समय। तो इनके कार्यों को पूर्ण करने के लिए हमारे दो वैज्ञानिक आ जाते हैं जिनका नाम है हर्षे तथा चेस। तो हर्षे तथा चेस नामक वैज्ञानिक ने आखिर क्या किया, तो आइए ध्यान देते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यहाँ से कहीं ना कहीं कंपटीशन में भी क्वेश्चन पूछा जाता है और यहाँ से क्वेश्चन कहीं ना कहीं बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो आइए ध्यान देते हैं बेटा, हर्षे तथा चेस नामक वैज्ञानिक ने अपने एक्सपेरिमेंट में इन्होंने किया तो क्या किया, इन्होंने एक वायरस लिया और एक बैक्टीरिया लिया। तो वायरस इन्होंने कैसा लिया, तो ध्यान से देखिएगा, इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में, अपने प्रयोग में जीवाणु भोजी टी टू, जीवाणु भोजी टी टू वायरस लिया। ध्यान से देखिएगा, बहुत बच्चे इस जीवाणु भोजी को बताते हैं बैक्टीरिया नहीं, ये बैक्टीरिया नहीं है बल्कि ये जीवाणु भोजी एक वायरस है। क्या है बेटा, ये वायरस है। ध्यान से देखिएगा, V I R U S, virus. ध्यान से देखिएगा, वायरस का आज फुल फॉर्म हमें जानना कि वायरस का फुल फॉर्म आखिर होता क्या है। तो वी का मतलब होता है वाइटल, आई का मतलब होता है इंफॉर्मेशन और आर का मतलब होता है रिसोर्स एंड यू का मतलब होता है अंडर, एस का मतलब होता है सीज। ये है वायरस। तो जीवाणु भोजी टी टू यानी कि टी टू जीवाणु भोजी। तो यहां से भी क्वेश्चन बन सकता है कि जीवाणु भोजी कैसा था, तो टी टू जीवाणु भोजी था जिस पर कहीं ना कहीं हर्षे तथा चेस नामक वैज्ञानिक ने एक्सपेरिमेंट किया। तो कहने का मतलब वैज्ञानिक हर्षे तथा चेस ने किया क्या, एक बैक्टीरिया दैट मीन्स एक वायरस लिया जीवाणु भोजी और दूसरा क्या लिया उन्होंने, ई कोलाई बैक्टीरिया। तो ध्यान से देखिएगा, उन्होंने किया क्या कि वायरस और बैक्टीरिया, देखिए ये जो जीवाणु भोजी जो ये वायरस होता है ये कहीं ना कहीं बैक्टीरिया के पास, दैट मीन्स ये इसकी उपस्थिति जो है जहां पर E coli bacteria, that means जहां पर बैक्टीरिया की उपस्थिति अधिक होती है तो ये वायरस वहां पर बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, कहीं ना कहीं जब ये वायरस इस ई कोलाई बैक्टीरिया के पास पहुंचेगा और इसको संक्रमित करेगा तो इस वायरस का जो डीएनए होगा इस ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर आ जाता है और ये जो ई कोलाई बैक्टीरिया का डीएनए है ये डीएनए यानी कि वायरस वाले डीएनए को अपना डीएनए समझने समझने लगता है और वायरस का जो डीएनए होता है ये बहुत तेजी से क्या करने लगता है, गुणन करने लगता है। तो आइए ध्यान देते हैं। तो इस एक्सपेरिमेंट में वैज्ञानिक हर्षे तथा चेस ने किया क्या आखिर कि इस वायरस को कहीं ना कहीं ई कोलाई बैक्टीरिया पे क्या करा देते हैं, संक्रमित करा देते हैं। दैट मीन्स इस वायरस को इस ई कोलाई बैक्टीरिया पर क्या करा देते हैं, संक्रमित करा देते हैं। जब इस पर ये संक्रमित करा देते हैं तो आगे की सीन क्या है, आइए बेटा देखते हैं, ध्यान से समझते हैं। देखिएगा, कहीं ना कहीं वैज्ञानिक ने अपने एक्सपेरिमेंट में, अपने प्रयोग में दो जार लिए। जरा ध्यान से देखिएगा, वैज्ञानिक ने अपने प्रयोग में, अपने एक्सपेरिमेंट में क्या लिए, दो जार लिए भैया। तो इन दोनों जार में इन्होंने किया तो क्या किया, ध्यान से देखिएगा। अपने प्रयोग में इन्होंने जो ये दो जार लिए, इस जार में यानी कि पहले जार में इन्होंने क्या रख दिया, वही ई कोलाई बैक्टीरिया को रख दिया। और इस जार में भी इन्होंने क्या किया भैया, इसमें भी ई कोलाई बैक्टीरिया को यहां पर भी रख दिया। ध्यान से देखिएगा बेटा, यहां पर भी इन्होंने क्या रख दिया, ई कोलाई बैक्टीरिया रख दिया। जरा समझने की कोशिश करिए बेटा, यहां पे दो जार लिए वैज्ञानिक ने। पहले मैंने आप लोगों को क्या बताया कि वायरस है और वायरस को कहीं ना कहीं किस पर संक्रमित करवाते हैं, जीवाणु पर। तो जब जीवाणु पे संक्रमित कराएंगे तो कहीं ना कहीं जो वायरस का डीएनए होगा वो जीवाणु के अंदर पहुंच जाएगा। ये मैंने आपको बताया अभी, समझ में आया कि नहीं बेटा। दूसरे स्टेप में मैंने आप लोगों को क्या बताया कि वैज्ञानिक ने अपने एक्सपेरिमेंट में दो जार लिए, दोनों जार में क्या रख दिया, ई कोलाई बैक्टीरिया रख दिया। आप ध्यान से समझिएगा यहां पर और क्या आ रहा मैटर। यहां पर ये जो संवर्धन माध्यम है, अर्थात वैज्ञानिकों के द्वारा, वैज्ञानिकों ने किया क्या कि इस इसमें जो है ये जो संवर्धन माध्यम है यहां पर उन्होंने रख दिया पी और यहां पर उन्होंने रख दिया क्या, एस। यानी पी का मतलब होता है फास्फोरस और एस का मतलब होता है क्या, सल्फर। लेकिन ये जो फास्फोरस उन्होंने रखा, ये फास्फोरस कहीं ना कहीं रेडियो एक्टिव था। तो रेडियो एक्टिव का मतलब क्या होता है कि चमक, उसमें चमक होती है। तो कहने का मतलब ये जो फास्फोरस है ये रेडियो एक्टिव और ये जो सल्फर है ये भी कैसा था भैया, ये भी रेडियो एक्टिव है। तो कहीं ना कहीं जब इन दोनों जारों में इस दो, इन दोनों बैक्टीरिया को रखा गया तो कहने का मतलब संवर्धन माध्यम अर्थात कहा जाए तो पोषण, तो इनका पोषण क्या होगा, तो इन्होंने अपनी तरफ से क्या रखा, पोषण, ये फास्फोरस और इधर क्या रख दिया, सल्फर रख दिया। तो आइए ध्यान से देखते हैं, यहाँ पर ये पोषण, ये फास्फोरस यहाँ संवर्धन माध्यम में रख दिया गया और यहाँ पर क्या रख दिया गया, सल्फर रख दिया गया। लेकिन एक बात आपको याद रखना होगा, ये जो फास्फोरस होता है कहीं ना कहीं ये न्यूक्लिक अम्ल अर्थात डीएनए के, जब डीएनए कहीं ना कहीं, जब डीएनए कहीं ना कहीं गुणन कर रहा होता है तो उसको फास्फोरस की जरूरत होती है।
तो कहने का मतलब जो यहाँ पर डीएनए हमारा होता है उसको फास्फोरस की जरूरत होती है और सल्फर जो होता है सल्फर प्रोटीन के लिए ज़्यादा कारगर है। तो ध्यान से देखिएगा, तो वैज्ञानिक ने किया क्या कि दोनों जार में ई कोलाई बैक्टीरिया को रख दिया और संवर्धन माध्यम में क्या रख दिया इन्होंने, फास्फोरस और सल्फर रख दिया। अब ध्यान से देखिएगा, इतना कार्य कराने के बाद में फिर वैज्ञानिक ने क्या किया, यहां पर जीवाणु भोजी यानी कि जीवाणु भोजी जो वायरस था उस वायरस को यहां पर बैक्टीरिया पे क्या करवा दिया, संक्रमण करवा दिया, संक्रमित करवा दिया। और यहां पर ध्यान से देखिएगा, ये हमारा क्या है, जीवाणु भोजी वायरस। अब यहां पर भी उन्होंने क्या किया, इस तरीके से जीवाणु भोजी वायरस को इस जीवाणु पर क्या करा दिया भैया, संक्रमित करा दिया। ध्यान से देखिएगा, ये कार्य इन्होंने करा दिया। तो कहीं ना कहीं जो ये डीएनए है, अब ये डीएनए कहाँ पहुंचेगा, इस बैक्टीरिया के पास पहुंचेगा। आइए ध्यान से देखते हैं, अब ये डीएनए कहाँ पहुंच गया भैया, ये डीएनए पहुंच गया ई कोलाई जीवाणु के पास। और इसका भी डीएनए कहाँ पहुंच गया भैया, इसका भी डीएनए कहीं ना कहीं ई कोलाई जीवाणु के पास पहुंच गया। अब अगली सीन क्या है, ये जो डीएनए यहाँ ई कोलाई जीवाणु के पास पहुंचा, ये कहीं ना कहीं इस जो ई कोलाई बैक्टीरिया है इसके डीएनए में कहीं ना कहीं ये क्या है, इसके पास चला जाता है और ये डीएनए इसको अपना डीएनए समझने लगता है। तो जो वायरस का डीएनए है इस ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर तेजी से क्या करता है, गुणन करता है। इसमें भी वही कार्य हुआ, ये जो वायरस यानी कि जीवाणु भोजी से जो ये डीएनए अंदर आया, ये डीएनए कहीं ना कहीं ई कोलाई बैक्टीरिया में समाहित हो जाता है, मिल जाता है, घुल जाता है। तो ये तेजी से क्या करता है, गुणन करता है। गुणन का मतलब कई अपने जैसे कई अपने डीएनए को तैयार कर लेता है, बना लेता है, यानी कि जीवाणु भोजी यानी कि वायरस का निर्माण कर लेता है। तो ध्यान से देखिएगा, कहीं ना कहीं जब डीएनए जो है गुणन कर रहा होता है तो उस समय इसको पोषण की आवश्यकता होती है, पोषण की जरूरत पड़ती है। जब कहीं ना कहीं कोई किसी चीज़ का निर्माण होता है तो उसमें पोषण की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर हुआ क्या कि ये जो वैज्ञानिकों के द्वारा जो रखा गया रेडियो एक्टिव जो फास्फोरस रखा गया, ये रेडियो एक्टिव फास्फोरस जो है कहीं ना कहीं डीएनए के लिए बहुत ज़्यादा उत्तरदायी है। तो ये फास्फोरस यहाँ पर पहुँचेगा कि नहीं पहुँचेगा? अब यहाँ पर देखा जाए तो मैंने आपको बताया कि सल्फर जो है कहीं ना कहीं किसके लिए उत्तरदायी है, प्रोटीन को बनाने में बहुत ज़्यादा सक्षम होता है। तो यहाँ पर जब ये सल्फर दैट मीन्स जो पोषण का दैट मीन्स जो इसका आधार है, पोषणी आधार है, ये क्या है, सल्फर है। और मैंने आपको बताया कि सल्फर कहीं ना कहीं प्रोटीन के लिए उत्तरदायी है। तो जब ये डीएनए कहीं ना कहीं गुणन कर रहा होता है तो कुल मिलाकर के उसमें प्रोटीन भी बनेगा, अंदर प्रोटीन भी तो बनेगा। तो कहीं ना कहीं जब नया जीवाणु भोजी बनेगा तो उसमें प्रोटीन भी बनेगा, डीएनए भी बनेगा। कहने का मतलब यहां पर होता क्या है कि ये जो डीएनए है, जब ये डीएनए कहीं ना कहीं जब बन रहा होता है तो उसमें प्रोटीन का निर्माण होता है। तो प्रोटीन का जब निर्माण हो रहा होता है तो उस समय ये सल्फर कहीं ना कहीं प्रोटीन के लिए उत्तरदायी होता है कि नहीं होता है। आप यहाँ ध्यान से देखिए बेटा, यहां पर कुल मिलाकर के गुणन हुआ। अब जब गुणन हुआ तो इससे क्या हमको मिला, वैज्ञानिकों ने फिर से यहां से जीवाणुभोजी वायरस को क्या कर दिया, बाहर कर लिया। अब यहां पर जीवाणुभोजी वायरस जो है बेटा अलग हो गए, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। यहां पर जीवाणुभोजी जो वायरस थे वो क्या हो गए, वो अलग कर लिया गया वैज्ञानिकों के द्वारा। ध्यान से देखिएगा, ये जीवाणुभोजी यहां से बाहर निकाले गए, इधर भी क्या कर लिया गया, इधर भी जीवाणुभोजी वायरस को क्या कर लिया गया, बाहर कर लिया गया। अब वैज्ञानिकों का अपना मानना है कि चलो हम देखते हैं कि आखिर इस जीवाणुभोजी, इस वाले वायरस में आखिर नया मैटर क्या मिला। तो आइए ध्यान देख, ध्यान से देखते हैं बेटा। देखिए यहां पर वैज्ञानिकों को नया मैटर क्या मिलेगा। देखिए ये डीएनए जो है, ये डीएनए कैसा डीएनए होगा, तो बेटा ध्यान से देखिएगा, ये डीएनए होगा रेडियो, रेडियो एक्टिव डीएनए होगा। ये कैसा होगा भैया, रेडियो एक्टिव। ये डीएनए कैसा होगा, रेडियो एक्टिव डीएनए होगा। अब कुछ बच्चों को समझ में नहीं आया कि सर ये रेडियो एक्टिव कैसे होगा। बेटा ध्यान से देखो, यहां पर कहीं ना कहीं डीएनए जब रेप्लिकेशन, that mean जब डीएनए गुणन कर रहा था तो इस संवर्धन माध्यम में फास्फोरस, ये फास्फोरस कहीं ना कहीं कैसा था, रेडियो एक्टिव था। और मैंने बताया कि डीएनए को बनाने के लिए, डीएनए का जब निर्माण हो रहा होता है तो कहीं ना कहीं किसकी जरूरत पड़ती है, फास्फोरस की जरूरत पड़ती है। तो ये फास्फोरस डीएनए पे पहुंचा, जब यहां से वायरस को बाहर वैज्ञानिक ने किया तो देखा कि जो इसका आनुवांशिक पदार्थ है, जो इसका डीएनए है, वो कहीं ना कहीं कैसा निकला, रेडियो एक्टिव निकला। अब बात करेंगे प्रोटीन की, तो इसका प्रोटीन कैसा है बेटा, तो इसका प्रोटीन जो होगा, इसका प्रोटीन, इसका प्रोटीन होगा सामान्य, अर्थात उसमें किसी भी प्रकार का कोई चेंज नहीं होगा। अब इस वाले में जरा देखते हैं, यहां पर डीएनए कैसा होगा, दिमाग लगाइए, यहां पर डीएनए कैसा होगा। तो यहां पर कुछ बच्चे कहते हैं सर यहां पर भी डीएनए रेडियो एक्टिव होगा। नहीं बेटा, यहां पर संवर्धन माध्यम क्या है, सल्फर है, और सल्फर कहीं ना कहीं किसके लिए उत्तरदायी है, प्रोटीन के लिए उत्तरदायी है। कहने का मतलब जब ये डीएनए कहीं ना कहीं अंदर ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर जब गुणन करेगा तो गुणन करेगा तो जीवाणुभोजी का निर्माण होगा, और जब जीवाणुभोजी का निर्माण होगा तो प्रोटीन और डीएनए दोनों बनेंगे कि नहीं बनेंगे। तो यहां पर डीएनए मुझे बता दो, डीएनए बना होगा तो डीएनए कहीं ना कहीं जो उसको पोषण प्राप्त हुआ होगा तो क्या सल्फर की जरूरत उस डीएनए को पड़ी? नहीं, बिल्कुल डीएनए को सल्फर की जरूरत नहीं पड़ी, बल्कि सल्फर जो है बहुत तेजी से प्रोटीन की ओर अट्रैक्ट हुआ और प्रोटीन की तरफ गया। तो आप मुझे बता दो यह डीएनए कैसा होगा? तो बेटा जी यह डीएनए सामान्य होगा। ये डीएनए कैसा होगा? यह डीएनए सामान्य होगा। और प्रोटीन की अगर हम चर्चा करें तो प्रोटीन कैसा होगा, दिमाग लगाइए, दिमाग पे थोड़ा सा जोर डालिए, प्रोटीन कैसा होगा हमारा? तो यहां पर प्रोटीन हमारा रेडियो एक्टिव होगा। प्रोटीन हमारा कैसा होगा? प्रोटीन हमारा बेटा जी रेडियो एक्टिव होगा। कुछ बच्चे यहाँ पे समझ रहे हैं कि सर कैसे रेडियो एक्टिव होगा। अरे बेटा यहाँ पर सल्फर रेडियो एक्टिव है और मैंने बताया कि प्रोटीन के लिए उत्तरदायी होता है सल्फर। तो कहीं ना कहीं जब डीएनए यहाँ पर आया, जब कहीं ना कहीं डीएनए गुणन किया, तो डीएनए जब गुणन कर रहा तो प्रोटीन का भी निर्माण होगा। दैट मीन्स इसके अंदर जीवाणु भोजी, नया जीवाणु भोजी बनेगा। एक बात और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, कहीं ना कहीं जिस समय यह जीवाणु भोजी, इस जीवाणु भोजी वायरस को इस बैक्टीरिया पर संक्रमित करवाया गया, दैट मीन्स इसके ऊपर इस, इस पे संक्रमित करवाया गया, तो इसका डीएनए, इसका न्यूक्लिक अम्ल ही केवल इस बैक्टीरिया के अंदर आता है, बाकी प्रोटीन का जो खोल होता है वो बाहर रह जाता है। तो जब इसके अंदर ये डीएनए आया है, that means E coli bacteria के अंदर, तो यह डीएनए कहीं ना कहीं गुणन किया होगा, और जब ये गुणन किया होगा तो नए जीवाणु भोजी का निर्माण हुआ होगा, और जब नए जीवाणु भोजी का निर्माण हुआ होगा तो प्रोटीन का भी निर्माण हुआ होगा और नया डीएनए का भी निर्माण हुआ होगा। तो इस वाले डीएनए में क्या देखा गया कि रेडियो एक्टिव है। क्यों? क्योंकि यहां पर फास्फोरस जो था वो रेडियो एक्टिव था, यहां पर सल्फर जो था वो क्या था बेटा, रेडियो एक्टिव था। तो यहां पर प्रोटीन, यहां पर जो प्रोटीन का निर्माण हो रहा था तो सल्फर उस तरफ तेजी से अट्रैक्ट हुआ, इस तरफ जब डीएनए का निर्माण हो रहा था, डीएनए जब गुणन कर रहा था तो उस वक्त जो है फास्फोरस उस तरफ डीएनए की ओर अट्रैक्ट हुआ है। तो ये बात आप लोगों को समझ में आई कि नहीं आई? अब आगे की सीन जरा देखिए बेटा, कहीं ना कहीं आगे की सीन क्या है देखिएगा। वैज्ञानिक ने किया क्या कि इस तरीके से फिर दो जार लिए और दोनों जार में ई कोलाई बैक्टीरिया को रख दिया। दैट मीन्स फिर से ई कोलाई बैक्टीरिया को रखा उन्होंने। अब फिर से ई कोलाई बैक्टीरिया को रखा और इस जीवाणु भोजी को यहां पर क्या करा दिया, इस जीवाणु भोजी को यहां पर क्या करा दिया बेटा, फिर से संक्रमित करा दिया। जब फिर से इस जीवाणु भोजी को इस ई कोलाई बैक्टीरिया में क्या करा दिया, संक्रमित करा दिया। जब इसमें इन्होंने क्या किया, संक्रमित करा दिया, तो संक्रमित कराने के बाद में इसका जो डीएनए है, ये डीएनए कहीं ना कहीं इस ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर आ जाता है। इसका जो डीएनए है ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर आ जाता है। जब उनको कुल मिलाकर के रेडियो एक्टिव डीएनए और कहीं ना कहीं रेडियो एक्टिव प्रोटीन मिला, तो इसको फिर उन्होंने क्या किया, इन जारों में रखे गए ई कोलाई बैक्टीरिया पर इन विषाणुओं को क्या करा दिया, फिर से संक्रमित कराया ई कोलाई बैक्टीरिया पर। अब ध्यान से देखिएगा इस मैटर को, इस मैटर को अब इसका डीएनए कुल मिलाकर के कहाँ आ गया, ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर आ गया, और इसका भी डीएनए कहाँ पर आ गया, ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर आ गया। तो वैज्ञानिक ने किया क्या, ध्यान से देखिएगा बेटा, यहां पर वैज्ञानिक ने एक पात्र लिया, ध्यान से देखिएगा, यहां पर वैज्ञानिक ने क्या लिया, एक पात्र लिया, और इस पात्र में इस मटेरियल को इसमें क्या कर दिया, डाल दिया। इस पात्र में मटेरियल को डाल दिया। ध्यान से देखिएगा, नीचे वाले भाग को बोलते हैं पैलेड और ऊपर वाले भाग को बोलते हैं सुपर।
सुपरनेटेंट। ध्यान से देखिएगा, ऊपर वाले भाग को क्या बोलते हैं? सुपरनेटेंट, और नीचे वाले भाग को क्या बोलते हैं? पैलेट। आप ध्यान से देखिएगा, यहां पर कुल मिलाकर के, यहां पर कुल मिलाकर के इस मटेरियल को जब डाल दिया गया, इस ई कोलाई बैक्टीरिया को इसमें डाल दिया गया, तो वैज्ञानिकों के द्वारा अपकेंद्रण कराया जाता है। अपकेंद्रण का मतलब होता है कि इस ये जो पात्र है, कहीं ना कहीं इस पात्र में जब अपकेंद्रण कराया जाएगा ई कोलाई बैक्टीरिया का, तो इस पात्र में जो ई कोलाई बैक्टीरिया है, कहीं ना कहीं अपकेंद्रण का मतलब होता है मटेरियल का घूमना। तो जब वैज्ञानिक ने अपकेंद्रण कराया इस पात्र में, इस पात्र में जो उपस्थित मटेरियल है वो एक मिनट में कम से कम 500 से 700 बार चक्कर करेगा। दैट मीन्स एक मिनट में 500 से लेकर के 700 बार क्या करेगा? घूमेगा, तेजी से मूवमेंट करेगा। तो जब वैज्ञानिक ने ये वर्क कराया, जब वैज्ञानिक ने ये कार्य किया, तो उनको मिला क्या, जरा उस पर गौर करते हैं बेटा। तो ई कोलाई बैक्टीरिया का जो डीएनए वाला मटेरियल था वो कहीं ना कहीं पैलेड अर्थात नीचे क्षेत्र पर क्या हो गया, बैठ गया। और कहीं ना कहीं जो प्रोटीन का खोल था वह प्रोटीन का खोल कहीं ना कहीं सुपरनेटेंट अर्थात ऊपरी सिरे पर बैठ, ऊपरी सिरे पर तैर रहा है। जब इसको अपकेंद्रण कराया इस पात्र में उपस्थित ई कोलाई बैक्टीरिया को, तो जब वो कहीं ना कहीं जब ये मटेरियल जब 500 से 700 बार घुमा, तो कहने का मतलब ई कोलाई बैक्टीरिया का कहीं ना कहीं जो डीएनए मटेरियल, जो यानी कि जीवाणुभोजी और ई कोलाई बैक्टीरिया दोनों का जो डीएनए था वो नीचे बैठ गया और प्रोटीन वाला क्षेत्र कहां पर है, ऊपर है। तो मैंने आपको क्या बताया कि पैलेट वाला मटेरियल क्या होता है, पैलेट का मीनिंग क्या होता है, नीचे की ओर, और सुपरनेटेंट का मतलब क्या होता है कि पात्र में जो मटेरियल है, मटेरियल है वो कहां पर है, ऊपर की ओर। तो ध्यान से देखिएगा, अब मुझे आप बता दीजिएगा, बता दीजिए बेटा कि ये डी, ये डीएनए कैसा है, ये डीएनए रेडियो एक्टिव है, ये डीएनए रेडियो एक्टिव है। और आप मुझे बता दो ये कहीं ना कहीं प्रोटीन कैसा है, तो यह प्रोटीन कैसा है, नॉर्मल है, यह प्रोटीन सामान्य है। अब ध्यान से देखिएगा, इस वाले मटेरियल को, इस वाले ई कोलाई बैक्टीरिया को क्या करते हैं, फिर से इस वाले ई कोलाई बैक्टीरिया को इसमें मिला करके देखते हैं। अब इसमें उनको क्या दिखना है जरा देखिएगा बेटा। जब वैज्ञानिक कुल मिलाकर के इस वाले बैक्टीरिया को उठाते हैं और इसको यहां पर जब यहां पर जब रखते हैं और अपकेंद्रण कराते हैं तो यह मटेरियल 500 से लेकर के 700 बार घूमता है। अब ध्यान से देखिएगा, इसमें जो कहीं ना कहीं डीएनए जो था वो कैसा था, सामान्य था, और इसका प्रोटीन कैसा था, इसका प्रोटीन रेडियो एक्टिव था। तो ध्यान से देखिएगा, जब वैज्ञानिक ने अपकेंद्रण कराया तो देखा कि यहां पर प्रोटीन वाला भाग जो था वो कहां पर है भैया, सुपरनेटेंट।
की ओर। हालांकि यहां पर जो प्रोटीन का क्षेत्र है, जो प्रोटीन का मटेरियल है, जो प्रोटीन का भाग है, वो कहां पर होना चाहिए था? पैलेट की ओर। क्योंकि वैज्ञानिकों का अपना मानना कि जो रेडियो एक्टिव है, जो रेडियो एक्टिव है वह रेडियो एक्टिव वाला मटेरियल कहाँ होना चाहिए था? नीचे होना चाहिए था, क्योंकि वजन भाग कहाँ पे होगा? नीचे होगा। लेकिन वैज्ञानिकों को एक नया मैटर मिला क्या कि रेडियो एक्टिव वाला मटेरियल इसमें जो है वो कहाँ पर है भैया? ऊपर की ओर। और ये डीएनए जो है कहाँ की ओर है? नीचे पैलेट की ओर। हालांकि ये वाला जो प्रोटीन है रेडियो एक्टिव है और ये जो डीएनए है ये कैसा है? सामान्य नॉर्मल डीएनए है। तो मुझे बता दो, ये रेडियो एक्टिव जो उन्होंने संवर्धन माध्यम रखा था, कहीं ना कहीं यहां पर क्या उसका विशेष में कोई असर पड़ा क्या? तो वैज्ञानिकों का अपना मानना है कि कहीं ना कहीं ये डीएनए जो है ये आनुवांशिक पदार्थ है, या एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचता है। तो हर्षे तथा चेस नामक वैज्ञानिक ने अपने इस, इस प्रयोग से, एक्सपेरिमेंट से इस चीज को प्रूव किया कि डीएनए ही आनुवांशिक पदार्थ होता है। तो इस प्रयोग में बेटा बस इतना ही, आज इस वीडियो में बस इतना ही। तो ध्यान से।